Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज है ये गणपति उत्सव के दिन की वीडियो है। तो यहाँ मैं बना रही हूँ बूंदी। तो वहाँ मैंने ले लिया है एक कटोरा बेसन और बेसन को वहाँ मैंने कलर ऐड किया है थोड़ा सा पिंच, और यहाँ ज़रूरत अनुसार पानी लेते जाना है और गुठलियों को तोड़ते हुए इस तरीके से घोल बना लेना है। तो यहाँ मैं बनाने जा रही हूँ बूंदी। बनाना तो था लड्डू, लेकिन यहाँ मैं बना रही हूँ बूंदी ही बना रही हूँ। तो यहाँ मैं ज़रूरत अनुसार पानी डालते जा रही हूँ और एक बैटर तैयार कर लेंगे। तो पतला सा बैटर हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। जो देखिए स्पून के साइड में देख सकते हैं इस तरीके से परत बैठा हुआ। तो ये हमारा बैटर तैयार हो गया है। मैंने रेस्ट करने के लिए भी रख दिया था और देख सकते हैं हमारी बूंदी तैयार हो रही है। तो इस तरीके से मैं सारा बना लूँगी। तो सारी बूंदी को मैंने छान के रख लिया है और बूंदी हमारे तैयार हो चुकी है, देख सकते हैं। उसके बाद बारी थी चाशनी बनाने की। तो चाशनी बनाने के लिए मैंने एक कटोरा भर के मैंने शुगर लिया है और हाफ कटोरा मैंने यहाँ पर पानी डाला है। उसके बाद इलायची डाल रही हूँ और उसको अच्छे तरीके से उबाल आने तक मैंने रखा है। और मैंने तार वाली चाशनी नहीं बनाई है। उसके बाद यहाँ जब चाशनी हमारा तैयार हो गया था उसके बाद मैंने बूंदी को डाल लिया और 5 मिनट के लिए ऐसे चलाती रही स्लो फ्लेम में। उसके बाद इसको ढक कर के रख दूँगी ताकि जो भी चाशनी है इसके अंदर आ जाए, तो वो हमारा तैयार हो जाएगा। तो यहाँ मैं ढक दे रही हूँ। तो प्रसाद तो हमारा तैयार हो गया है और प्रसाद तैयार होने के बाद हम निकल गए थे घर की ओर, मतलब गांव जा रहे हैं और रास्ते में हैं अभी।
ॐ गं गणपतये नमो नमः।
और यहाँ पहुँचने के बाद जो झटपट हो रही थी मुझसे जितना हो पाया मैंने उतना कोशिश की है तैयार करने की। तो यहाँ मैं झटपट वाली माला तैयार कर ली, उसके बाद आसन तैयार कर रही हूँ। तो एंजॉय कीजिए वीडियो को और बने रहिएगा। और कैसे आपने गणपति उत्सव कैसे मनाया वो ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं लास्ट में। तो यहाँ हमारी पूजा ख़त्म हो चुकी है और Ganpati bappa कितने प्यारे लग रहे हैं। सच में जितना भी दिन थे बहुत ही अच्छा लगा और एक अलग सा एहसास होता है जब खुद से बनाते हैं। और आज दिन है उनका Besarjan करने के लिए, तो गुरुवार था तो हमने शुक्रवार को Besarjan करने के लिए मैं आई हूँ। और ये हमारा तालाब है, तो Besarjan करते हैं और खुशी खुशी करते हैं क्योंकि अगले बार तो फिर से हमें लाना है और फिर से ऐसे ही मनाएंगे और इसे अच्छे से मनाएंगे, Ganpati bappa का स्वागत करेंगे। तो thank you so much and bye bye.